नमस्कार दोस्तों, BYJU'S Exam Prep IAS Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपके सामने 15 नवंबर 2022 के दैनिक क्विज प्रस्तुत कर रहे हैं, जिसमें द हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस तथा पीआईबी से संबंधित प्रमुख समाचारों को आधार बनाकर प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको अभ्यास के लिए दिए जाते हैं। साथ साथ विगत वर्षों में UPSC के द्वारा प्रारंभिक परीक्षा में पूछे गए प्रश्न आपको हम अभ्यास के लिए देते हैं और अंत में आज के एक महत्वपूर्ण तथ्य की चर्चा करते हैं। आज के दैनिक क्विज को प्रारंभ करने से पहले आप सभी अभ्यर्थियों के लिए एक महत्वपूर्ण सूचना है। साप्ताहिक अंतर्राष्ट्रीय संबंध के संदर्भ में हमारा साप्ताहिक रूप में जो सत्र प्रसारित किया जाता है वह प्रत्येक बुधवार को रात्रि 8 से 9 के बीच में किया जाता है। साप्ताहिक अंतर्राष्ट्रीय संबंध के इस सत्र में बीते सप्ताह में अंतर्राष्ट्रीय संबंध की अलग अलग जो घटनाएं हैं उनके संदर्भ में विस्तृत रूप में चर्चा की जाएगी। आप सभी अभ्यर्थी इस साप्ताहिक अंतर्राष्ट्रीय संबंध के सत्र में भाग लें और अंतर्राष्ट्रीय संबंध के संदर्भ में अलग अलग तथ्यों की जानकारी को प्राप्त करें। दैनिक क्विज के पहले प्रश्न को हम देखते हैं। भारत में धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं या हैं। पहला कथन, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 युक्तियुक्त प्रतिबंधों के अधीन सभी नागरिकों को अंतःकरण की स्वतंत्रता, धर्म को अबाध रूप से मानने, आचरण करने और प्रचार करने की स्वतंत्रता की गारंटी देता है। अनुच्छेद 25 के अनुसार अगर हम देखें तो धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत ये अलग अलग रूप में हमें स्वतंत्रता प्राप्त है। पहला कथन सत्य है। दूसरा कथन हम देखते हैं, भारत का संविधान भारत में न केवल व्यक्तियों को बल्कि धार्मिक समूहों को भी धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार की गारंटी देता है। यहाँ पर आप देखें एक एकल व्यक्ति के रूप में और साथ साथ किसी धार्मिक समूह की बात करें, सभी को धार्मिक स्वतंत्रता के जो अधिकार हैं वो संवैधानिक रूप में प्राप्त हैं। इस आधार पर दोनों कथन सत्य हैं, तो हमारा उत्तर है सी, एक और दो दोनों सत्य हैं। यहाँ पर इस प्रश्न का आधार प्रमुख रूप से यह है कि सुप्रीम कोर्ट के सामने एक याचिका एक तरह से विचाराधीन है, जिसमें प्रमुख रूप से यह कहा जा रहा है कि जो भी धर्मांतरण जबरन किए जाते हैं वहां पर एक तरह से उसको रोकने के लिए एक अलग से विशेष कानून होना चाहिए। इसी याचिका की सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट के द्वारा यह कहा गया है कि जब भी हम धर्मांतरण की बात करते हैं वो भी जबरन रूप में, तो यह देश की सुरक्षा और साथ साथ संविधान में जो भी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है उसका उल्लंघन माना जाएगा। दूसरे प्रश्न को हम देखते हैं, वैश्विक उष्मन के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, विगत 20 वर्षों में वैश्विक सतह के तापमान में अनवरत वार्षिक वृद्धि हुई है। 1880 में इसकी रिकॉर्डिंग की शुरुआत होने के बाद से वर्ष 2021 सबसे गर्म वर्ष रहा है। दूसरा, आर्कटिक क्षेत्र में ऊष्मन विश्व के अन्य भागों की तुलना में अधिक तीव्र रहा है। इस प्रश्न का उत्तर देने से पहले हम प्रमुख रूप से उस आलेख का संदर्भ देख लेते हैं जिसको आधार बनाकर हमने यह प्रश्न पूछा है। जलवायु परिवर्तन के अलग अलग पक्षों के संदर्भ में जो रिपोर्ट प्रस्तुत की गई है उसे हम अलग अलग चार्ट के संदर्भ में देख सकते हैं। पहले चार्ट में प्रमुख रूप से यह बताया गया है कि अगर हम कार्बन डाइऑक्साइड के प्रमुख रूप से उत्सर्जन की बात करें तो उस आंकड़े में आप देखिए चीन पहले स्थान पर है, उसके बाद स्थिति एक तरह से बन जाती है यूएसए की। भारत की अगर हम बात करें तो सीओ टू के उत्सर्जन की स्थिति भारत में बढ़ रही है, लेकिन यूरोपीय संघ में अगर हम आंकड़ा देखें तो उसमें गिरावट देखी जा रही है।
इसी के साथ साथ दूसरे चार्ट में आंकड़ा ये दिया गया है कि अगर हम वर्तमान स्थितियों में देखें तो CO2 की जो एक तरह से सांद्रता है, अगर हम कंसंट्रेशन की बात करें वायुमंडल में, तो ये 419 ppm यानी पार्ट्स पर मिलियन ये एक तरह से हो चुकी है और ये स्थिति तेजी से आगे बढ़ी है। इसी के साथ साथ अगर हम तीसरे चार्ट में देखें तो ये कहा गया है कि अगर हम वैश्विक स्तर पर सबसे गर्म वर्षों की बात करें तो 2020 और साथ साथ 2016 सबसे गर्म वर्ष रहे हैं। इसी के साथ साथ चौथे चार्ट में प्रमुख रूप से ये बताया गया है कि अंटार्कटिका में बर्फ पिघलने की जो स्थिति है वो तेजी से आगे बढ़ रही है। यहाँ पर अगर हम देखें तो आर्कटिक क्षेत्र में हडसन की जो खाड़ी है वहाँ के क्षेत्र में दिखाया जा रहा है कि किस तरह बर्फ का जो क्षेत्र है वो गर्मियों में काफी कम रह रहा है और इसके कारण से पोलर बियर की जो जनसंख्या है उसमें गिरावट देखी जा रही है। साथ साथ अगर हम आंकड़े देखें तो जो एक तरह से ताप वृद्धि पृथ्वी की हो रही है तो समुद्र में भी एक तरह से ताप वृद्धि देखी जा रही है। 1955 के बाद का आंकड़ा ये कह रहा है कि वर्तमान में समुद्र तल के अगर हम तापमान की बात करें तो यह लगभग तीन सौ सैंतीस जेटा जूल्स तक पहुंच चुका है। और एक आंकड़ा ये भी कह रहा है कि उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से, यानी जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे के बाद अगर हम समुद्र के एक तरह से तल के स्तर की वृद्धि की बात करें, क्योंकि आर्कटिक और अंटार्कटिक क्षेत्र में आप देखें कि जो भी एक तरह से समुद्री वहां पर स्थल हैं और आसपास के लगते क्षेत्रों में जो भी एक तरह से प्रमुख रूप से हिम के क्षेत्र हैं वो धीरे-धीरे एक तरह से पिघल रहे हैं। यानी ग्लेशियर का जो एक तरह से पिघलाव हो रहा है तेजी से, उससे समुद्र में एक तरह से जो तल है जल का वो बढ़ता जा रहा है। और आंकड़ा ये कह रहा है कि जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे के बाद से ये वृद्धि एक सौ दो दशमलव पाँच मिलीमीटर तक हो चुकी है। आंकड़े स्पष्ट रूप से ये बता रहे हैं कि हम जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए जिन उपायों की बात कर रहे हैं उन पर सही से काम नहीं हो रहा है। और वर्तमान में जो भी जलवायु परिवर्तन की बैठक चल रही है शर्म अल शेख मिस्र में, वहां पर भी आप देखें प्रमुख कोई समझौते बड़े पैमाने पर नहीं हुए हैं। अगर हम इस चर्चा के आधार पर अपने दोनों विकल्पों को देखें तो यहाँ पर हमारा जो पहला विकल्प है वो गलत हो जाता है, क्योंकि अगर हम 1880 के बाद से देखें जब से तापमान की रिकॉर्डिंग की जा रही है तो सबसे गर्म वर्ष 2020 और 2016 रहा है। तो इस रूप में आप देखें 2021 यहाँ पर विकल्प आपका गलत है। दूसरा, आर्कटिक क्षेत्र में उष्मन विश्व के अन्य भागों की तुलना में अधिक तीव्र रहा है। तो आप देखें आर्कटिक क्षेत्र अगर और अंटार्कटिका दोनों की तुलना करके देखें तो आर्कटिक क्षेत्र के आसपास के भाग में जो स्थल भाग है वो ज़्यादा नज़दीक है। जैसे हम कह सकते हैं कि एक तरह से कनाडा से लगता हुआ जो उत्तरी अमेरिका का भाग है या यूरोप का जो उत्तरी भाग है वो आर्कटिक के पास है। तो इस रूप में आर्कटिक क्षेत्र में जो कह सकते हैं ताप वृद्धि हो रही है और जो वहां पर ग्लेशियर का पिघलना है वो तुलनात्मक रूप में अंटार्कटिका या अन्य क्षेत्रों के साथ में आप देखें थोड़ा सा अधिक है। इस रूप में दूसरा कथन यहाँ पर आपका सत्य है, तो केवल दूसरा सत्य है, इसीलिए हमारा उत्तर हो जाता है बी, केवल दो सत्य है। आज के तीसरे प्रश्न को हम देखते हैं, मैंग्रोव वृक्षों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, जरायुषता यानी वाइवेपेरी मैंग्रोव वृक्षों में पाए जाने वाला एक विशेष अनुकूलन है जो उन्हें उच्च खारे वातावरण में सफलतापूर्वक जनन करने में सहायक होता है। दूसरा, भारत के नवीनतम वन सर्वेक्षण के अनुसार पूर्व के आकलन की तुलना में भारत में मैंग्रोव आच्छादन में कमी आई है। और तीसरा, एविसेनिया, राइजोफोरा, सोनारटिया और ब्रोगेरा भारत में पाई जाने वाली मैंग्रोव वृक्षों की कुछ प्रजातियां हैं।
इन तीनों के संदर्भ में प्रमुख रूप से आप देखें तो मैंग्रोव वृक्षों को माना जाता है कि जो समुद्रों का एक खारा पानी का स्थल है, उन क्षेत्रों में प्रमुख रूप से ये एक तरह से तेजी से उभरते हैं। और समुद्री आसपास के जो तटीय भाग होते हैं वहां पर वनों का प्रमुख रूप से जो फैलाव है वो मैंग्रोव के रूप में देखा जाता है। भारत में अगर हम देखें तो चाहे हम चिल्का झील या सुंदरबन की बात करें अपने पूर्वी तट पर, या अगर हम प्रमुख रूप से अगर अपने पश्चिमी तटों की बात करें तो माना यह जा रहा है चाहे हम पूर्वी तट की बात करें या पश्चिमी तटों की बात करें, कुछ प्रजातियां एक तरह से ज़्यादा स्थल भागों की ओर आगे बढ़ेंगी और माना यह जा रहा है कि उनकी संख्या में कुछ गिरावट आ सकती है। तो यहाँ पर एक नवीनतम जो रिपोर्ट आई है उसमें ये बात एक तरह से कही गई है और मैंग्रोव का आच्छादन घट गया है, ऐसी स्थिति नहीं है, इस तरह का भी आकलन नहीं आया है। तो यहाँ पर दूसरा कथन आपका गलत है। जहाँ तक पहले और तीसरे की बात करें तो ये दोनों ही कथन सत्य हैं। इस कथन की सत्यता को एक तरह से देखने के लिए प्रमुख रूप से आप ध्यान रखें, जब हम वाइवेपेरी की बात करते हैं या हमने हिंदी का शब्द उपयोग किया है जरायुजता, इसका प्रमुख रूप से मतलब ये होता है कि जैसे अगर हम यहाँ पर चित्र में देख सकते हैं कि जो भी बीज होता है वो पेड़ में ऊपर ही लगा रहता है और वहीं पर आप देखें कि बीज का एक तरह से निर्माण आगे एक नए पौधे के रूप में हो रहा होता है और ये बीज एक तरह से पेड़ में लगा ही रहता है। आप देखें ये बीज आपका विकसित हो रहा है पौधे के रूप में और एक समय तक विकसित होने के बाद ये इसमें से टूट कर गिरेगा और उसके बाद एक पूर्ण रूप में आप देखें कि जो वृक्ष है उसका विकास हो जाएगा। क्योंकि ये समुद्र के खारे पानी के क्षेत्र में है तो काफी हद तक विकसित रूप में जो बीज है वो पौधे के रूप में जब आगे विकसित हो जाता है तब ये टूट कर गिरता है और फिर अपने आप को जब जमीन में स्थापित कर लेता है तो धीरे धीरे इसका विकास हो जाता है। तो इस रूप में जो भी आपके पौधों का विकास होता है पेड़ों पर ही बीज एक तरह से उससे अलग होकर नहीं गिरता है, उनको हम वाइवेपेरी या एक तरह से हम इसको कहते हैं जरायुजता। और मैंग्रोव के जो जंगल होते हैं वहां पर अगर हम प्रमुख रूप से वृक्षों की बात करें तो वाइवापेरी या जरायुजता के माध्यम से जो बीज होते हैं वो पेड़ पर ही पूरी तरह से विकसित होते हैं, कुछ पौधे के रूप में आगे विकास करके फिर उसमें से टूट करके गिरते हैं, जिससे कि आगे उनका प्रमुख रूप से विकास हो पाए। जहां तक हम प्रजातियों की बात करें तो ये चारों प्रजातियां एविसेनिया, राइजोफोरा, सोनार्टिया और ब्रुगेरा भारत में पाई जाने वाली प्रमुख रूप से चार प्रजातियां हैं। इन चारों प्रजातियों को अगर हम देखें तो इसी क्रम में है पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। तो ये प्रमुख चार प्रजातियां हैं जो भारत में एक तरह से मैंग्रोव के क्षेत्रों में पाई जाती हैं। इस रूप में अगर हम देखें तो पहला और तीसरा कथन तो हमारा सत्य है, दूसरा गलत है, इसीलिए हमारा उत्तर हो जाता है सी, केवल एक और तीन सत्य है। आज के चौथे प्रश्न को हम देखते हैं। हाल ही में घोषित राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा या कौन से सही हैं यह हैं। पहला, मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार भारत का सर्वोच्च खेल सम्मान है और वर्ष 2022 में यह पुरस्कार श्री शरद कमल अचंत को प्रदान किया गया है। ध्यान रखें, भारत का सर्वोच्च खेल का पुरस्कार है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार। और अगर हम 2022 की बात करें तो यह टेबल टेनिस खिलाड़ी शरद कमल अचंत को प्रदान किया गया है। पहला कथन सत्य है। दूसरा, अंतर्राज्यीय टूर्नामेंटों में समग्र शीर्ष प्रदर्शन करने वाले राज्य को मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी प्रदान की जाती है। ध्यान रखिए, जब हम मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी की बात करते हैं तो यह अंतर विश्वविद्यालय यानी यूनिवर्सिटी के स्तर पर एक तरह से अलग-अलग विश्वविद्यालय जब आपस में खेल प्रतिस्पर्धाओं में भाग लेते हैं तो जो विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहता है उसको मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी प्रदान की जाती है, न कि अंतर्राज्यीय एक तरह से प्रदर्शन के आधार पर। तो दूसरा कथन यहाँ पर आपका गलत है, पहला सत्य है, इसीलिए हमारा उत्तर हो जाता है ए, केवल एक सत्य है। यहाँ पर प्रश्न का आधार यह है कि प्रमुख रूप से अगर हम युवा और खेल मंत्रालय की बात करें तो उनकी तरफ से 2022 के लिए राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की घोषणा कर दी गई है। और जब हम राष्ट्रीय खेल पुरस्कारों की बात करते हैं तो सबसे बड़ा जो पुरस्कार है वो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है और ये पिछले चार वर्षों में किसी भी खिलाड़ी के द्वारा खेलों में शानदार और उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। दूसरे अगर हम पुरस्कार की बात करें तो अर्जुन पुरस्कार है और यह भी पिछले चार वर्षों में किसी भी खिलाड़ी के द्वारा खेल कौशल, अनुशासन की भावना या खेल में अच्छे प्रदर्शन के लिए पुरस्कृत करने का एक यहाँ पर तरीका होता है। तीसरा अगर हम देखें द्रोणाचार्य पुरस्कार, तो जैसा नाम से स्पष्ट है ये जो भी उत्कृष्ट कोच होते हैं उनको दिया जाता है। इसी तरीके से खेलों में आजीवन उपलब्धि के लिए ध्यानचंद पुरस्कार खिलाड़ियों को दिया जाता है। साथ साथ अगर हम राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार की बात करें तो ये कॉर्पोरेट संस्थाओं जैसे निजी या सरकारी क्षेत्र के हो सकते हैं, कोई खेल नियंत्रण बोर्ड हो सकता है, राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर खेल के निकाय हो सकते हैं, साथ साथ कोई एनजीओ हो सकता है जो खेल के प्रचार और विकास में सहयोग कर रहे होते हैं, उनको राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार दिया जाता है। और अंतर विश्वविद्यालय टूर्नामेंट में जो विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहता है उसको मौलाना अबुल कलाम आजाद ट्रॉफी दी जाती है। इसी के साथ साथ आप देखें इस बार पहली बार ऑनलाइन माध्यम से आवेदन आमंत्रित किए गए अलग अलग श्रेणी के लिए, वो चाहे हम ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार की बात करें या द्रोणाचार्य पुरस्कार की या अर्जुन पुरस्कार की। और एक कह सकते हैं अलग से पोर्टल बनाई गई थी जहां पर आप स्वयं आवेदन कर सकते हैं या कोई व्यक्ति किसी अन्य व्यक्ति के लिए आवेदन कर सकता है। और इन आवेदनों पर विचार करने के लिए भारत सरकार ने एक समिति बनाई थी जिसकी अध्यक्षता सर्वोच्च न्यायालय के सेवानिवृत्त न्यायाधीश न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर के द्वारा की जा रही। दैनिक क्विज के दूसरे भाग में हम UPSC के द्वारा विगत वर्षों में पूछे गए प्रारंभिक परीक्षा के प्रश्न आपको अभ्यास के लिए देते हैं। आज हमने 2019 की प्रारंभिक परीक्षा में पूछा गया प्रश्न आपको अभ्यास के लिए दिया है। प्रश्न को देखते हैं, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल के दौरान भारत के संविधान में नौवीं अनुसूची को शामिल किया गया था? नौवीं अनुसूची को भारतीय संविधान के अगर हम पहले संशोधन की बात करें, यानी पहले संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ इक्यावन में पारित किया गया था उसके आधार पर शामिल किया गया था और तब प्रधानमंत्री के रूप में पंडित जवाहरलाल नेहरू कार्य कर रहे थे। इस रूप में हमारा उत्तर है ए, जवाहरलाल नेहरू। दैनिक क्विज के तीसरे और अंतिम भाग में आज के तथ्य की हम चर्चा करते हैं और आज हम विश्व बैंक के द्वारा एक प्रस्तुत की गई रिपोर्ट की चर्चा करेंगे, भारत की बुनियादी सुविधाओं की जरूरतों का वित्त पोषण। और प्रमुख रूप से यहाँ पर विश्व बैंक की जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें यह कहा गया है कि आने वाले पंद्रह वर्षों में जो भी अलग अलग शहरी क्षेत्र भारत में विकसित होंगे वहां पर कुल मिलाकर लगभग 840 अरब डॉलर का निवेश चाहिए अगर हम शहरी क्षेत्र में आधारभूत ढांचे को मजबूत रखना चाहते हैं, जिसमें आवास की सुविधा है, बिजली पानी की सुविधा है, साथ साथ वहां पर परिवहन की सुविधाओं की बात करें। इसी संदर्भ में रिपोर्ट के अलग अलग पक्षों की हम चर्चा करेंगे। यहाँ पर विश्व बैंक का ये कहना है कि आने वाले जो 15 वर्ष हैं वहां पर औसत रूप में प्रत्येक साल भारत को कम से कम 55 अरब डॉलर खर्च करना पड़ेगा शहरी क्षेत्रों में बुनियादी ढांचे को बनाए रखने के लिए। वर्तमान में अगर हम देखें तो यह वार्षिक रूप में जो खर्च है वो केवल दस दशमलव छह अरब डॉलर है, यानी आप देखें लगभग पांच गुनी वृद्धि भारत को करनी पड़ेगी। रिपोर्ट कहती है कि 2036 तक भारत में 600 मिलियन लोग शहरी क्षेत्रों में रहेंगे और यह कुल आबादी का 40% होगा। ऐसी स्थिति में शहरों में जो आधारभूत ढांचा है और जो सेवाएं हैं उस पर अतिरिक्त दबाव होगा। वर्तमान स्थितियों में हम देखें तो केंद्र और राज्य सरकारों के द्वारा शहर में जो बुनियादी ढांचा है उसमें लगभग 75% वित्त पोषण किया जाता है। यहाँ पर आंकड़ा यह भी कह रहा है कि जब हम शहरी स्थानीय निकाय की बात करते हैं, यानी अर्बन लोकल बॉडीज, जैसे अगर हम नगर निगम की बात करें, नगर परिषद की बात करें, तो ये अपने स्वयं के अधिशेष का जो राजस्व होता है उसका 15% का उपयोग करते हैं। यहाँ पर यह भी कहा जा रहा है कि आने वाले 15 वर्षों में जहां पर आंकड़ा प्रमुख रूप से विश्व बैंक बता रहा है 840 अरब डॉलर का, तो ये कहा जा रहा है कि लगभग आधा यानी 450 अरब डॉलर हमें नगर पालिका क्षेत्रों में जो बुनियादी जरूरतें हैं, जैसे जलापूर्ति, सीवर, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, सड़कें, स्ट्रीट लाइट, इनमें एक तरह से सुधार करने के लिए चाहिए और आधा प्रमुख रूप से शहरी परिवहन की आवश्यकता के लिए। वर्तमान स्थितियों में हम देखें तो शहरों का जो बुनियादी ढांचा है उसमें निवेश का केवल 5% निजी क्षेत्र से आता है। तो अगर हम 15 साल में कह रहे हैं कि 840 अरब डॉलर की जरूरत है, तो निजी निवेश का ये जो प्रतिशत अभी 5% है, इसको हमें बढ़ाने की आवश्यकता पड़ेगी। रिपोर्ट में 2018 के आंकड़े का हवाला देकर यह कहा गया है 16 अरब डॉलर अभी हम खर्च कर रहे हैं 2018 में, हमें इसे बढ़ाकर 55 अरब डॉलर ले जाना है। तो ये जो अंतर है, जो बीच का गैप है, ये कैसे भरेगा? इस अंतर की भरपाई के लिए निजी क्षेत्र का जो निवेश है वो होना आवश्यक है। रिपोर्ट में तमिलनाडु और गुजरात में एक तरह से जो शहरी स्थानीय निकाय हैं वहां पर जो भी एक तरह से व्यय करने का तरीका है उसका अध्ययन किया गया है और उस आधार पर भारत में एक तरह से क्या स्थिति हो सकती है उसके बारे में आंकड़ा दिया गया है। यहाँ पर यह कहा गया है कि दोनों राज्यों में जो भी एक तरह से शहरी क्षेत्र में पूंजीगत व्यय किया जा रहा है उसका अगर हम तीन चौथाई देखें, यानी 75% जो खर्च है वो एक तरह से तमिलनाडु और गुजरात के शहरी स्थानीय निकायों में केंद्र और राज्य सरकार के द्वारा मिलकर किया जा रहा है। तमिलनाडु के आंकड़ों में अगर हम देखें तो शहरी क्षेत्र में जो पूंजीगत व्यय किया जा रहा है, देखिए पूंजीगत व्यय का मतलब है जैसे सड़क परिवहन पर या बिजली के खर्च पर, तो ये एक तरह का जो व्यय होता है वो भविष्य की आर्थिक क्रिया का आधार बनाता है, तो इसको हम कैपिटल एक्सपेंडिचर या पूंजीगत व्यय कहते हैं। तो इस तरह के खर्चे में तमिलनाडु में देखा जा रहा है कि 70% और गुजरात में 55% वहां की राज्य सरकारों के द्वारा किया जा रहा है। गुजरात और तमिलनाडु के संदर्भ में एक यहाँ पर अध्ययन में यह भी कहा गया, अगर हम वाणिज्यिक वित्त पोषण की बात करें, इसका मतलब किसी भी तरह का अगर हम ऋण की बात करते हैं जो बैंकों से लिया गया या वित्तीय संस्थाओं से लिया गया, तो गुजरात में शहरी स्थानीय निकाय के द्वारा ये जो वाणिज्यिक वित्त पोषण है ये कुल पूंजीगत व्यय का केवल एक प्रतिशत है। जबकि अगर हम तमिलनाडु में देखें तो यही आंकड़ा कुल वाणिज्यिक वित्तीय पोषण का आप देखें लगभग बारह प्रतिशत तक पहुंच गया है। और यहाँ पर प्रमुख रूप से माना यह जा रहा है कि जो भी राज्य नियंत्रित एक तरह से वित्तीय संस्थाएं हैं वहां से तमिलनाडु के स्थानीय निकाय धन ऋण के रूप में प्राप्त कर रहे हैं और पूंजीगत व्यय कर रहे हैं शहरी स्थानीय निकाय में। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि समस्या जो भी शहरी स्थानीय निकायों में धन की कमी की आ रही है उसका बड़ा कारण यह है कि नगर पालिका की तरफ से जो सेवाएं दी जाती हैं, जैसे पेयजल की बात करें या मान लीजिए सफाई की सुविधाएं या परिवहन के संदर्भ में कुछ काम किया जा रहा है, तो वहां पर जो भी शुल्क लिया जाता है वो एक तरह से कम है। और साथ साथ शुल्क वसूल करने के लिए जो नियामक ढांचा है, जो सरकारी तंत्र है, वहां पर स्थितियां बहुत अच्छी नहीं है। अगर हम 2011 से 2018 के बीच का आंकड़ा देखें तो देश की जीडीपी का केवल दशमलव एक पांच प्रतिशत भाग शहरी क्षेत्र में संपत्ति कर से आता है, जबकि अगर हम निम्न और मध्यम आय वाले देशों की बात करें वहां पर यह जीडीपी का दशमलव तीन से दशमलव छह प्रतिशत है। यानी संपत्ति कर के संदर्भ में जो स्थितियां हैं वो शहरी क्षेत्र में बहुत बेहतर नहीं है, वहां पर सुधार करने की आवश्यकता है। नगर पालिका सेवाओं के लिए कम सेवा शुल्क लेता है और ये भी एक तरह से उनकी वित्तीय स्थिति को कमजोर करता है। और ऐसी स्थिति में निजी निवेश भी बड़े पैमाने पर आकर्षित नहीं होता है, क्योंकि नगर पालिका में अगर वित्तीय स्थिति कमजोर है तो किसी भी तरह से, जैसे अगर हम नगर पालिकाओं में देखें तो उनके द्वारा जैसे एक तरह के बॉन्ड जारी होते हैं जिनको मुनी बॉन्ड कहा जाता है, म्यूनिसिपल बॉन्ड। तो अगर नगर पालिका खुद में मजबूत नहीं है तो वो इस तरह के म्यूनिसिपल बॉन्ड जारी नहीं कर पाएगी। और अगर म्यूनिसिपल बॉन्ड आप नहीं जारी करेंगे तो आप निजी निवेश कैसे प्राप्त करेंगे? तो समस्या यही है कि नगर पालिकाएं जब तक मजबूत नहीं होंगी, यानी अपनी सेवाओं के लिए बेहतर शुल्क लेके अपनी स्थिति को मजबूत नहीं करेंगी, तब तक निजी निवेश उनके लिए प्राप्त करना आसान नहीं है। और यहाँ पर रिपोर्ट में विश्व बैंक ने स्पष्ट किया है कि जो भी शहरों को एक तरह से धन आवंटित किया जाता है वो एक फॉर्मूले पर आधारित हो, यानी आपको कुछ कार्य दे दिए जाएं, उन कार्य को आप पूरा करेंगे तब शहरी क्षेत्र को धन का आवंटन किया जाए। अगर फॉर्मूले की शर्तें पूरी कर दी गई हैं तो शहरी क्षेत्र को जो धन है वो बिना देरी के एक तरह से आवंटित किया जाए, ये तंत्र बनना चाहिए। और शहरों की जो भी एजेंसियां हैं उनका एक तरह से कह सकते हैं जो जनादेश है वो धीरे धीरे बढ़ाना पड़ेगा। यहाँ पर जनादेश का मतलब यह है कि जो भी उनके कार्य करने की स्थितियां हैं उसको कहीं ना कहीं विस्तार करना पड़ेगा। यह हमारा 15 नवंबर 2022 का दैनिक क्विज है। आने वाले दिनों में अन्य दिनों के दैनिक क्विज हम आपको इसी तरह से उपलब्ध कराते रहेंगे। BYJU'S Exam Prep IAS Hindi को आप बहुत अधिक पसंद कर रहे हैं। अधिक से अधिक संख्या में लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।